इस वीडियो में हम वर्ब के बारे में पढ़ेंगे। वर्ब का अर्थ होता है क्रिया। इंग्लिश में हम बोलते हैं वर्ब, उसे हिंदी में बोलते हैं क्रिया। तो डेफिनेशन ऑफ क्रिया, डेफिनेशन का अर्थ है परिभाषा। क्रिया किसे कहते हैं? जिस शब्द से किसी काम का करना या होना समझा जाए, वहाँ कोई काम हो रहा है, जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ, हुँ? उसे क्रिया कहते हैं। क्रिया के बहुत सारे उदाहरण हैं। पढ़ना, खाना, पीना, जाना, और बहुत सारे उदाहरण हैं इसके अलावा। सोना, जागना, सुनना, मैं बोल रही हूँ आप सुन रहे हो, बोलना, देखना, हंसना, रोना, कहना, बहुत सारे, सो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। तो हमने क्या पढ़ा यहाँ पे, क्या सीखा? जिस शब्द से किसी काम का करना या होना समझा जाए या पाया जाए उसे क्रिया कहते हैं। अब इसके उदाहरण क्या है? जैसे पढ़ना, खाना, पीना, सोना, जागना, सुनना, बोलना, देखना, हंसना, रोना, कहना इत्यादि। ओके, नेक्स्ट, दूसरे शब्दों में क्रिया का एक अर्थ कार्य होता है। किसी भी काम का करना, क्या होता है इसका एक मीनिंग? कार्य करना। क्रिया मीन्स कार्य करना, वर्क को करना। कार्य मतलब, कार्य का मतलब वर्क, तेलुगु में पनी बोलते हैं ना वो। नेक्स्ट, अब ये पब्लिक एग्जाम के सेक्शन वन में क्वेश्चन नंबर टू होता है। सेक्शन वन में क्वेश्चन नंबर टू में आता है क्रिया पहचानिए। तो यहाँ पे क्रिया पहचानना है। निम्नलिखित वाक्यों में से क्रिया शब्द चुनकर लिखिए। हमें क्या चुनना है? क्रिया शब्द चुनकर लिखना है। फर्स्ट सेंटेंस, कबीर प्रतिदिन अपने स्वामी की पूजा करते हैं। अब मैंने आपको एक्सप्लेन किया है ना, मैं आपको दो तीन एग्जाम्पल एक्सप्लेन करूंगी, मैं थोड़ा धीरे बोलूंगी, इससे पहले ही आप आंसर बोल दो, यही आपका रिवीजन हो जाएगा, बुक खोल के पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। कबीर प्रतिदिन अपने स्वामी की पूजा करते हैं। आंसर क्या है? पूजा करते हैं। हम कल जाएंगे, हम कल जाएंगे, इसमें आंसर क्या है?
जाएँगे। मैं इसलिए गैप दे रही हूँ कि आप मुझसे पहले ही आंसर बोल दो। वह धीरे धीरे चलता है। आंसर क्या है? क्रिया क्या है? चलता है। और एक हिंट, क्रिया मोस्टली लास्ट में होती है, सेंटेंस के लास्ट में होती है मोस्टली। क्या? वर्ब, क्रिया। नेक्स्ट, आजकल हिंदी की उपयोगिता बढ़ती ही जा रही है। ऑप्शंस आपको पब्लिक एग्जाम में बॉक्स में इस तरह से वन टू थ्री ऑप्शंस दिए रहेंगे, आपको सेलेक्ट करके आंसर लिखना है। यहाँ पे मैं आपको प्रैक्टिस करवा रही हूँ, इसलिए मैं आप ऑप्शंस नहीं दे रही। नेक्स्ट, आजकल हिंदी की उपयोगिता बढ़ती ही जा रही है। क्रिया क्या है? बढ़ती ही जा रही है, इसमें ये क्रिया है। नेक्स्ट, मैं सुबह उठता हूँ, इसमें क्रिया क्या है? उठना, उठता हूँ। देखो, एक मेन वर्ब उठता हूँ, उठना मेन वर्ब और हूँ सहायक क्रिया। नेक्स्ट, शिष्य ध्यान से सुनता है। क्या कर रहा है शिष्य? क्या काम कर रहा है? सुन रहा है, सुनता है। सुनना मेन क्रिया और है सहायक क्रिया। नेक्स्ट, छात्र अंदर जाकर बैठ गया। क्या किया छात्र ने? कौन सा काम किया? अंदर गया और क्या किया उसने? बैठ गया, ये क्रिया है। नेक्स्ट, मोहन मैदान में खेलता है। इसमें क्रिया कौन सी है? ऑप्शन दिया होगा आपको, first option Mohan, second option मैदान, थर्ड ऑप्शन खेलता है। तो आंसर क्या है? थर्ड ऑप्शन खेलता है। नेक्स्ट, राकेश अधिक खाना खाता है। इसमें भी आपको ऑप्शन दिया होगा, first option, second option, first option Rakesh, third option अधिक खाना, सेकंड ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन खाता है। तो कौन सा ऑप्शन सही है? खाता है। उसके बाद राहुल ने घड़ी यहाँ रखी है। इसमें भी first option, second option, third option. Rahul ने नाउन हो गया, घड़ी नाउन, यहाँ क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण, रखी है ये है क्रिया। नेक्स्ट, मीरा गुजराती में लिखती है। फर्स्ट ऑप्शन मीरा गुजराती में, first option, second option, third option लिखती है। तो कौन सा सही है? क्या कार्य कर रही है? लिखने का कार्य कर रही है, लिखती है। नेक्स्ट, दुशासन ने चीरहरण किया। First option, second option, दुशासन ने चीर हरण किया, दुशासन ने चीर क्या किया? हरण किया। ये फ़र्स्ट ऑप्शन, ये सेकंड ऑप्शन, ये थर्ड ऑप्शन। तो हमारा सही आंसर क्या है? हरण किया। नेक्स्ट, श्री कृष्ण बांसुरी बजाते हैं। First option Shri Krishna, second option बांसुरी, थर्ड ऑप्शन बजाते हैं। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। ये श्री कृष्ण नाउन नेम, बांसुरी नाउन, बजाते हैं। क्या हुआ? क्रिया। नेक्स्ट, मीरा कृष्ण की दासी बनकर सेवा करती थी। मीरा कृष्ण की दासी बनकर, इस पूरे में ये first option, second option, third option. तो क्रिया क्या है? मीरा दासी दोनों नाउन है। यहाँ पर सेवा करती थी, क्रिया हुई। नेक्स्ट, हमें आगे जाना है। हमें सर्वनाम हुआ, क्या हुआ हमें? सर्वनाम। सर्वनाम मतलब pronoun. A word which is used in the place of noun is known as pronoun. हमें आगे जाना है। One two three, first pronoun हो गया, सेकंड क्रिया विशेषण हो गया, थर्ड हुआ जाना है, कार्य हो रहा है क्रिया। नेक्स्ट, मीरा पूजा करती है। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। तो फर्स्ट क्या हुआ? नाउन, पूजा भी क्या करती है? पूजा। क्या होगा इसका आंसर? पूजा करती है। नेक्स्ट, गजराज पानी में डूबने लगा। First, second, third. Gajraj noun, पानी में नाउन, क्या हुआ हमारा क्रिया? डूबने लगा। नेक्स्ट, मीरा कीर्तन भजन में जागती थी। हम्म, मीरा कीर्तन भजन में, first option, second option, third option. क्या क्रिया हो रही है यहाँ पे? यहाँ पर जागने की क्रिया हो रही है, जागती थी। नेक्स्ट, प्रहलाद पूजा करता है। क्या करता है प्रहलाद? पूजा करता है। नेक्स्ट, मंदिर की ओर मीरा चली आती थी। मंदिर की ओर मीरा चली आती थी। मंदिर की ओर मीरा क्या करती थी? चली आती थी। तो ये क्या हो गया? मंदिर की ओर मीरा चली आती थी। मंदिर की ओर मीरा, हम्म, फर्स्ट, सेकंड, ये थर्ड। तो यहाँ पे क्रिया क्या हुई? ये लास्ट वाली चली आती थी। नेक्स्ट, हमें माँ यहाँ से मार्ग चुना है। हम, हमने यहाँ पे क्या आएगा?
हमने यहाँ से मार्ग चुना है, तो ये फर्स्ट ऑप्शन बोल लो। हमने सर्वनाम, यहाँ से क्या हो गया? ये क्रिया विशेषण, मार्ग चुना है क्या हुआ? क्रिया। नेक्स्ट, संत अच्छी तरह काम करता है। संत अच्छी तरह काम करता है। संत अच्छी तरह काम करता है। First option, second option, third option. तो हमारा आंसर क्या हुआ? काम करता है। नेक्स्ट, ट्वेंटी थर्ड, परसों बूढ़े आदमी की मृत्यु हुई। क्या हुई? यहाँ पे क्रिया क्या है? क्या हो रही है? मृत्यु हो रही है, मृत्यु हुई। नेक्स्ट, साल वृक्ष आकाश की ओर देखते हैं। कौन सा काम हो रहा है यहाँ पे? साल वृक्ष नाउन, आकाश नाउन, देखते हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है? देखने का काम हो रहा है। लास्ट वन, बच्चे पढ़ रहे हैं। बच्चे क्या कर रहे हैं? फर्स्ट सेकंड ऑप्शन, पढ़ रहे हैं। समझ में आया? ये इतना इजी है, क्रिया इतनी इजी है। देखिए हर एक में ध्यान से देखिए, हर एक प्रश्न में क्रिया अंत में आई है। हर एक प्रश्न में क्रिया कहाँ पर आई है? अंत में आई है। समझ में आ गया ये सबको? अच्छे से एक बार प्रैक्टिस कर लेंगे तो आ जाएगा। एग्जाम में पक्का ऑप्शन दिए जाएंगे आप लोगों को। क्या दिए जाएंगे एग्जाम में? ऑप्शन दिए जाएंगे। तीन ऑप्शन रहेंगे और उसमें से आपको सेलेक्ट करना है।